स्वागत है आपका आपके अपने ही YouTube channel market scientist में। यहाँ देखेंगे, स्वागत है आपका आपके अपने ही चैनल Market Scientist में। I hope आप इस चैनल को काफी पास से फॉलो कर रहे हैं ताकि आपको कहीं दूसरे जगह कुछ भी देखने की जरूरत नहीं पड़े। और यहाँ देखेंगे कि yes bank के चार्ट को डिस्कस करें, इससे पहले कुछ न्यूज है उसको डिस्कस करेंगे। सबसे पहला न्यूज हमने यहाँ देखा, जहाँ जो first cross border across live transaction को लेकर के ये जो ट्रांजैक्शन है वो SLDE platform पे होनी है, जो government backed blockchain enable platform है, जहां आप देखेंगे सिक्योर्ड लॉजिस्टिक डॉक्यूमेंट एक्सचेंज के लिए काम होगा, जहां डिजिटल ट्रेड इकोसिस्टम को डिजिटली ट्रेड किया जाएगा। जहां हमने देखा कि रसिया और इंडिया के बीच जो ट्रेड है, इकोसिस्टम का जो ट्रेड है, उसको डिजिटली मेंटेन करने के लिए yes bank ने इंडिया को रिप्रेजेंट किया। उसके बाद का जो एक रिसेंट न्यूज है, यहाँ देखेंगे आरबीआई ने अगेन प्रशांत कुमार को अपॉइंट किया है एमडी और सीईओ के लिए नेक्स्ट 3 ईयर, जो कि 6 अक्टूबर से वो डेट मेंशन हुआ है। इसके बाद यहाँ देखेंगे एक बड़ी न्यूज इस समय ट्रेंड हो रही है, जहां yes bank खुद 2 ईयर पहले बैड लोन से ग्रसित थी और कंपनी बंद होने को दिख रहा था। वहीं हमने देखा इसने एआरसी करा और जेसी फ्लावर को अपने बैड लोन्स, बैड एसेट्स को बेचे एआरसी के थ्रू। और उसके बाद ही देखेंगे अगेन इसने उसी कंपनी के साथ कोलैबोरेट कर लिया, जेसी फ्लावर के साथ। यहाँ देखेंगे कोलैबोरेट कर लिया, 100 people across legal team, compliance team और इन्वेस्टमेंट मैनेजमेंट को हायर करा फ्यू मंथ में ही। और यहाँ देखेंगे जो कंपनी खुद बैड एसेट्स से जूझ रही थी, वो इस समय जो दूसरे बैंक का जो स्ट्रेस्ड एसेट्स है उसको बाइंग करने की बात की जा रही है जेसी फ्लावर के साथ कोलैबोरेट करने का। तो ये न्यूज थोड़ा शॉकिंग रहा है। हालांकि जिस प्रकार से इस बंदे ने बैंक के काया पलट करी है, जहां बैंक एक समय आज से 2 ईयर पहले ही क्लोज होने के कगार पे था, वहीं देखेंगे इस समय क्वार्टर ऑन क्वार्टर काफी बेहतर ट्रेड कर रही है। तो इस न्यूज को लेकर के आपका क्या प्रतिक्रिया है, क्या ये पॉजिटिव जाएगा या निगेटिव, आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। मुझे नहीं लगता है, चूंकि ये विजनरी पर्सन है तो कुछ ना कुछ इसके पीछे भी कुछ प्लानिंग रही होगी। और जिस प्रकार से क्वार्टर ऑन क्वार्टर कंपनी बेहतर कर रही है तो व्यू काफी बुलिश है। और सभी न्यूज लगभग हमने ऑलरेडी डिस्कस कर रखा है। यहाँ देखेंगे सभी न्यूज ऑलरेडी यहाँ डिस्कस है। कुछ चाइना वाला न्यूज हमने देखा था ट्रांजैक्शन को लेकर के, यहाँ डिश टीवी के तरफ से देखेंगे चूंकि यस बैंक और डिश टीवी के बीच में जो कंफ्लिक्ट है, वहीं हाई कोर्ट ने डिश टीवी के ईजीएम के लिए डेट देने को कहा है।
और बाकी सभी न्यूज लगभग हमने ऑलरेडी डिस्कस कर रखा है। यहाँ टेक्निकली ट्रेंड देखें तो ट्रेंड काफी पॉजिटिव है, जहाँ बैंकिंग इंडेक्स में अराउंड 1.5% की तेजी दिखी, वहीं देखेंगे मोर देन 5% का तेजी यस बैंक में दिखा और यस बैंक ने बैंक निफ्टी को और परफॉर्म किया है। यहाँ मैं इसके चार्ट को दिखाऊं ताकि आप बेहतर तरीके से समझ पाएंगे। हर बार का जो आप ट्रेंड देखेंगे, हर बार का ट्रेंड देखेंगे वो सस्टेनेबल नहीं रहा, हर बार कंटिन्यूअस डाउन ट्रेंड रहा। लेकिन इस बार जो यहाँ से हमने एक ट्रेंड दिखा, वो ट्रेंड गिरने के बाद अगेन बायर कंटिन्यूअस देखेंगे, हर गिरावट पे यहाँ आप देखेंगे कि बायर कंटिन्यूअस सपोर्ट करते हुए दिख रहा है और लास्ट टाइम यहाँ से कंसोलिडेट के बाद अगेन स्टॉक बेहतर ट्रेंड में दिख रही है। इसका सिंपली मतलब ये है कि company quarter on quarter basis fundamentally बेहतर कर रही है और यहाँ अगेन देखेंगे कि बायर ने स्ट्रांगली सपोर्ट करा है और यहाँ से एक ट्रेंड दिख सकता है। क्योंकि आउटलुक जो ग्लोबल है वो वीक है, यहाँ आप देखेंगे कि ग्लोबल आउटलुक थोड़ा वीक है, यहाँ मैं आपको दिखाऊं, जिसके कारण थोड़ा बहुत एक डाउन ट्रेंड दिख सकता है। डाउ जोन और नैस्डैक में गिरावट दिखी, SGX Nifty more than 200 points down है, जिसका एक रिट्रेसमेंट अगेन इस स्टॉक में देखें तो चूंकि एक रिट्रेसमेंट इस लेवल तक का दिख सकता है 14 तक के, लेकिन जो मीडियम टू लॉन्ग टर्म निवेशक हैं वो बिल्कुल इस स्टॉक में बने रहे। और यहाँ देखेंगे हमने देखा कि एक राउंडिंग पैटर्न यहाँ से बनते हुए दिखा, हालांकि ये कंप्लीट नहीं हुआ और 18 के लेवल पे ही एक रिजेक्शन दिखा। ये कंप्लीट होती है तो जो नेक्स्ट टारगेट इस स्टॉक में देखे वो easily as per technical analysis जो 6 मंथ का टारगेट होना चाहिए वो 32 प्लस तक का होना चाहिए। और जो लॉन्ग टर्म निवेशक हैं वो बिल्कुल भी सेल नहीं करेंगे। मेरा जो पर्सनली टारगेट मिनिमम है वो ये 90 तक के लेवल इस स्टॉक में with in 2 to 3 year के ड्यूरेशन में दिख सकता है। और यहाँ से 19 के लेवल के अगर आप टारगेट को देखें तो वो नियर अराउंड काफ़ी ज़्यादा टारगेट हो जाएगा। मैं आपको यहाँ से दिखाऊं, इस समय 16 का प्राइस ट्रेड हो रहा है और ये देखेंगे तो अराउंड 400 के आसपास का टारगेट निकल जाएगा, 400। तो मिनिमम 400 के टारगेट के लिए मैं रुकूंगा और यहाँ रिस्क मैं 100% लेने के लिए तैयार हूँ। I hope ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव रहा। कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें।